नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसे कि आज का ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी सेविका एवं महिला पर्यवेक्षिका के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। जैसे कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार से प्राप्त पत्र के मुताबिक जो आंगनबाड़ी का poshan tracker ऐप है, उस poshan tracker ऐप के जो भी लाभार्थी हैं उनके लिए लाभार्थी शिकायत निवारण प्रणाली शुरू की गई है। वो अब poshan tracker ऐप की जो भी लाभार्थी हैं आपके आंगनबाड़ी केंद्र की शिकायत कर सकती हैं। उनकी जो असुविधाएं हैं, उनको असुविधाएं किसी भी प्रकार की प्राप्त होती है तो वो शिकायत कर सकती हैं और उन शिकायतों का फीडबैक आंगनबाड़ी सेविका और महिला पर्यवेक्षिकाओं के मोबाइल और जीमेल पर भेजा जाएगा। तो क्या है पूरी प्रक्रिया, क्या है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जिससे कि जो icds विभाग से पत्र प्राप्त हुआ है उसकी जानकारी आपको कंप्लीट मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और जो लोग भी चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कर लें। इस पत्र को जारी करने का जो डेट है वो है सात दस दो हज़ार इक्कीस और इस पत्र की संचिका संख्या है इक्यावन इकहत्तर और बिहार सरकार icds निदेशालय के तरफ से इसको इस पत्र को भेजा गया है। इस पत्र को जारी करने वाले हैं नोडल पदाधिकारी पोषण अभियान icds निदेशालय बिहार पटना, और इसको सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी यानी सभी डी पी ओ को पूरे बिहार में इस पत्र को जारी किया गया है। इस पत्र का जो विषय दिया गया है, जो यहाँ से आप लोग समझ सकते हैं कि poshan tracker के तहत लाभार्थी शिकायत निवारण प्रणाली के संबंध में। तो poshan tracker के तहत जो लाभार्थी है वो किस प्रकार की शिकायतें कर सकती हैं, कौन कौन सी सुविधाएं उनको दी जाएंगी शिकायत करने के लिए। जैसे कि प्रसंग भारत सरकार का जो पत्रांक है वो दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस को भारत सरकार की तरफ से एक पत्रांक जारी किया गया था। महाशय, उपर्युक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के संबंध में सूचित करना है कि poshan tracker ऐप के तहत लाभार्थी निवारण प्रणाली की शुरुआत करने हेतु महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा निर्देश प्राप्त हुए हैं, जो इस पत्र के साथ संलग्न कर उपलब्ध कराई जा रही है। लाभार्थी निवारण प्रणाली का उद्देश्य सेवा तंत्र की प्रभावशीलता को बढ़ाना है। लाभार्थी अपनी चिंताओं और सुविधाओं को उठाने के लिए इस सुविधा का उपयोग कर सकते हैं। देख सकते हैं कि जो लाभार्थी हैं उनकी जो चिंताएं हैं और असुविधाएं हो रही है उसको लाभार्थी इस सुविधा का उपयोग कर सकते हैं और आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषण सेवाओं में सुधार के लिए रियल टाइम फीडबैक प्रदान कर सकते हैं। तो और जो आंगनबाड़ी की जो पोषण सेवाएं सेवाएं हैं उन सेवाओं में सुधार के लिए जो रियल टाइम फीडबैक है वो फीडबैक आंगनबाड़ी सेविका एवं महिला पर्यवेक्षिका के मोबाइल और ईमेल पर भेजा जाएगा। साथ ही इसमें लाभार्थियों की शिकायतों पर शिकायतों को प्राप्त करने और समाधान पर लाभार्थियों के साथ अद्यतन साझा करने के लिए दो तरह का माध्यम होगा। और देखिए जो लाभार्थी हैं वो किस प्रकार से शिकायत कर सकते हैं। एक शिकायत निवारण प्रणाली poshan tracker कार्यक्रम की दक्षता और प्रभावशीलता को मापने में मदद करेगी। poshan tracker के तहत लाभार्थियों के लिए शिकायत प्रणाली शिकायत निवारण प्रणाली मुख्यतः तीन तरीके के होंगे। पहला तरीका है कॉल सेंटर, दूसरा है मोबाइल और तीसरा है वेब आधारित। लाभार्थी निवारण प्रणाली दो चरणों में लागू की जाएगी। पहले चरण में तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक मोबाइल और वेब पर वेब आधारित दोनों मोड प्रारंभ कर दिया गया है। दूसरे चरण में राष्ट्रीय स्तर पर कॉल सेंटर तैयार किया जाना है। देखिए इसमें जो दो चरण है, पहला चरण है कि तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक जो मोबाइल और वेब आधारित है आधारित सेवाएं हैं उसको प्रारंभ कर दिया गया है, यानी कि मोबाइल से और ऑनलाइन जो आ, जो नीचे आपको बताने वाले हैं कि ऑनलाइन कहाँ पे जाके वो शिकायत कर सकते हैं। और देखिए जो दूसरा चरण है, दूसरे चरण की जो राष्ट्रीय स्तर पर कॉल सेंटर शुरू किया जाएगा, जिससे कि कॉल सेंटर के माध्यम से भी लाभार्थी शिकायत कर पाएंगे। मोबाइल आधारित फीडबैक सर्विस, देखिए लाभार्थी अपना अपने स्मार्टफोन में गूगल प्ले स्टोर के माध्यम से poshan tracker एप्लीकेशन को डाउनलोड कर संचालित आंगनबाड़ी केंद्र पर जो आ, केंद्र पर दिए जा रहे हैं सेवाओं के बारे में फीडबैक कर सकेंगे। तो जो लाभार्थी हैं वो poshan tracker ऐप को अपने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके जो उनको सेवाएं दी जा रही है उसका वो फीडबैक प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा है poshan tracker एप्लीकेशन के द्वारा वास्तविक रियल टाइम के आधार पर आंगनबाड़ी सेविका को मोबाइल के माध्यम से एवं महिला पर्यवेक्षिका को ईमेल के माध्यम से लाभार्थियों द्वारा फीडबैक की जानकारी दी जाएगी। अगर उनका शिकायत आ रहा है तो उनका जो शिकायत है वो रियल टाइम लाभा आंगनबाड़ी सेविका के मोबाइल पर और जो पर्यवेक्षिका है उनके ईमेल पर लाभार्थियों के द्वारा शिकायत की फीडबैक लिए फीडबैक ली जाएगी। वेब बेस्ड फीडबैक सर्विस यानी कि वो ऑनलाइन भी शिकायत कर सकते हैं। जैसे कि वेब उपयोगकर्ता लाभार्थी को ये जो आ, लिंक दिया जा रहा है, इस लिंक पर फीडबैक प्रक्रिया को भरने के लिए हेल्प फीचर का उपयोग कर अपनी फीडबैक दे सकते हैं। ये जो आ, लिंक दिया गया है इस पर जो लाभार्थी हैं वो जाकर आ, हेल्प फीचर का जो ऑप्शन वहाँ पे उपयोग किया जाएगा, उस आ, हेल्प फीचर की मदद से लाभार्थी अपना फीडबैक दे सकेंगे कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर किस प्रकार की सेवाएं प्राप्त हो रही है। और जो poshan tracker एप्लीकेशन के द्वारा वास्तविक समय रियल टाइम के आधार पर सेविका को मोबाइल के माध्यम से, महिला पर्यवेक्षिका को ईमेल के माध्यम से लाभार्थियों द्वारा किए हुए फीडबैक की जानकारी दी जाएगी। यहाँ पे नीचे मेंशन किया गया है जो कि कुपोषण छोड़ पोषण की ओर, थामे क्षत्रिय भोजन की डोर। ये जो पोषण स्तर में जो सुधार लाने की प्रक्रिया है उसके लिए ये फीडबैक दिया जा रहा है। इसके लिए जो लाभार्थी है उनको ये सेवाएं प्रदान की जा रही है। जैसे कि उक्त के संबंध में अनुरोध है कि poshan tracker के तहत लाभार्थी शिकायत निवारण प्रणाली का उपयोग करने हेतु लाभुकों तक इसकी जानकारी साझा की जाए। जैसे कि भारत सरकार के द्वारा ये जो निर्देश प्राप्त हुआ है, जिस पत्र में बताया जा रहा है पोषण सेवाओं से जुड़ी उनके मन में कोई चिंता या असुविधा उनको प्राप्त हो रही है तो वो अपना शिकायत जो है कि जो मैंने आपको नीचे वेब पोर्टल के पोर्टल का जो लिंक बताया उस पर वो लोग शिकायत करेंगी। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी को इस वीडियो से कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।